सब्सक्राइब और प्रस्ट बेल आइकन और नवर मिस अपडेट्स फाम यूटूब चैनल साइबर सुरक्षा हलो दोस्तों आज आपको मैं कुछ ऐसी चीजे की जानकारी देने वाला हूँ जिसके बारे में जानकर आप हैरान हो जाएंगे कि किस तरह से एक फोन से दूसरे फोन को हैक करके आपका डेटा चुराया जा सकता है और किस तरह से एक छोटे से एप से आपके सारे क्रिदेंसिल्स को जानकर साइबर अपरादी आपके पूरे खाता को खाली कर देते है वेलकम तो चैनल साइबर सुरक्षिन दोस्तों हाल फिलाव में RBI ने एक गाइडलाइन जारी किया है जो RBI के IT सेल है उन्होंने एक गाइडलाइन दिया जिसमें एक आप के बारे हम बताया गया था वो एक छोटा सा आप है जिसका नाम है Anydesk Anydesk app जो होता है वो एक remotely controlled app होता है जो कि आपके एक phone से दूसरे phone को connect करते हुए आपके सारे credentials को जाना जा सकता है यह एक bi-directional app होते हैं जिससे लोग अमवन hack करना कहते हैं वो एक two-way communication app होता है जिसमें होता क्या है कि उसे download करने के बार आप एक mobile से दूसरे mobile के screen को साजा कर सकते हैं दूसरे के screen को देख सकते हैं Anydesk आपको download क्यों करने को बुला जाता है इसके बारे में जानते हैं जब भी आपका कभी transaction करते वक्त कहीं पैसा फस गया या transaction करते वक्त आपसे कुछ गड़बड़ी हो गई और आप Google सर्च करते हैं Google सर्च करके जब आप कोई number निकालते हैं और उस पर customer care को call करते हैं उससे में होता क्या है कि वो customer care का number नहीं होता वो customized number होता है cyber fraudster का जब आप cyber fraudster को call कर देते हैं तो वो आपको remotely controlled app जो any desk है उसको download करने को बोलता है 6 MB का app बोलता है आपको कि तुनत आप अपने play store में जाईए और any desk type की जो download कर लिए download करने के बाद उसमें 9 digit का एक number code आता है उस code को वो आपसे share करने को कहता है आप जैसे उस number को या code जो आया code download करने के बाद आप जैसे open करोगे app वो code दिख जाता है उस code को आप share करते हो जैसे share होता है उसके बाद certain access grant connection के लिए वो आपसे बूलता है कि allow कर दीजे जिस तरह स कोई app आप download करते हैं तो app download जब आपका app होता है तो उस समय आपसे certain permissions मागे जाते हैं आप उसे allow कर देते हैं उसी तरह certain permissions any desk download करने के बाद भी आपको fraudster होता है कि आप उसे allow कर दीजे जैसे ही आप अपने अपना जो coded digit है वो आपने अपना code उनको दे दिया जो 9 digit का code होता है वो आपने दे दिया जैसे ही आपने उसे दिया आपके पूरे screen को वो share कर सकता है मैं उसके बारे में आपको live demo भी दिखाता हूं कि कि किस तरह से एक screen में आप any desk download करने के बाद दूसरे screen पे आपका any desk जो download पहले से है उसको आप अपना 9 digit का code देते हैं जैसे ही 9 digit का code देते ह certain access grant करने को आप से fraudster बोलता है आप उसे access grant कर देते हैं और वो सारे credentials को आपको जान लेता है वो देखने के बाद उसे अनिमरी को डालते ही वो screen share कर लेता है और आपको google में या फिर कहीं भी आपको जैसे देखिए card number type करने को बोला या फिर आपको यह type करने को बोलेगा कि आपका CVV type कीजे आपने CVV type किया जब यह सब credentials उसे मिल जाता है तो वो इस तरह से आपको ठक सकता है और इस तरह से एनिडेस्क आप काम करता है तो कभी भी एनिडेस्क आप का इस्तमाल करने से पहले आप दस बर सूचें कि अगर आप उसे कोई भी चीज information अपने mobile screen पे share कर रहें तो वो जो cyber अपरादी है उसे देख सकता है तो दोस्तो जानता है कुछ टिप्स जिससे आप एनिडेस्क या इस तरह के कुछ एप से आप अपने आपको बचा सकते हैं तो कुछ टिप्स जानते हैं सबसे पहला आपको कभी भी किसी भी प्रकार का call आता हो और आपसे एनिडेस्क डाउनलोड करने को बोलता है टीम भीवर डाउनलोड करने को बोलता हो या आपको एरड्रॉड एप जो है डाउनलोड करने को या एपीके फाइल डाउनलोड करने को इस तरह का कोई भी चीज डाउनलोड करने को कोई बोलता है कता ही आप उस तरह के चीजों प फाइल होता है जो एप में इन बिल्ड होते हैं आप उनसे बात करें UPI में भी support का फाइल होता है आप सेटिंग्स में जाएं सेटिंग्स में आपको support and help मिलता है वहां contact number होता है आप वहां से बात करें आप कभी भी Google सर्च करके कोई number ना निकाले क्योंकि Google सर्च में अभी कुछ दिनों से यह देखा जा रहा है देखने को मिल रहा है कि वहां फ्रांस्टर ने जो cyber criminals हैं वो क्या किये हैं कि अपने number को customize कर देता है वो customize करने का उनका अपना तरीका है उस पे भी हमारी कारवाई चल रही है तो धीरे-धीरे हम लोग उसमें सुधार लाएंगे बड़ पहले तो आपको यह करना है कि आप Google सर्च करके कोई भी number ना निकाले दूसर भी आपका network weak हो तो आप UPI के थूँ ट्रांजेक्शन ना करें आपका battery weak हो या battery 1% पे हो आप कभी भी UPI के थूँ ट्रांजेक्शन ना करें आपका UPI में payment फस्ते ही आप सबसे पहला काम बैंक पतादिकारी को सुचित करें अपने जो nearest police station है उसको भी आप बता सकते हैं अगर आपको ऐसा लग रहा है कि आप दोखाद़ी के सिकार हो गया है आप हमेशा bank पतादिकारी का number अपने पास रखें customer care का number अपने पास रखें ताकि आपको मुसीबत के घड़ी में जब आपको ऐसा लग रहा हो कि आप cyber अपराद के सिकार हो गया है तब आप उससे में अपने आपको बचाव कर सकते हैं तीसरा चीज आप बहुत बार मैं लोगों को बोलता हूँ इसमें हमेशा यह ध्यान लखने वाली बात है कि बैंक के के प्रदादिकारी आपसे कभी भी number नहीं पूछते या कोई भी गुप्त कोड जो आपको message के दुरू मिलता हूँ कभी भी नहीं पूछते हैं तो आप हमेशा इस बात का ध्यान लखें कि कोई भी चीज share ना करें जो ऐसे ही आपने share करा आप तुरंत cyber अपराद के सिकार हो सकते हैं इसी तरह के कुछ और apps जिनको remotely control किया ला सकता है mobile को जिसमें कि आपका team viewer है, air droid है इस तरह के कुछ apps हैं जिनसे आपको बचने की बहुत जरुवत है तो हमेशा इस तरह के apps से बचें, इस तरह के app को download ना करें अगर आप any desk कोई आपको download करने को बोलता है तो कते ही उसे download ना करें, आप बिल्कुल सतक्ता से अपना काम करें कोई भी चीज सेर मत कीजिए, हमेशा जो भी click करते हों, बिल्कुल सही click कीजिए click safe, be safe, remain safe, जय है, जय भारत